रसगुल्ला एक ऐसी रेसिपी है जिसका नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। रसगुल्ला बनाने के लिए हमें यहाँ पे सिर्फ दो चीज़ों की आवश्यकता है, दूध और चीनी। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ रसगुल्ले की बहुत ही आसान रेसिपी। तो आइए झटपट बनकर तैयार होने वाले रसगुल्ले की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बीकानेर के प्रसिद्ध रसगुल्ले बनके तैयार हैं। रसगुल्ला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले 1 लीटर दूध लिया है। अब हम दूध को पतीले में डाल लेंगे। अब हम दूध को एक उबाल आने तक गर्म कर लेते हैं। यहाँ पे दूध में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। अब यहाँ पर हम गर्म दूध को नहीं फाड़ेंगे, हम दूध को थोड़ा हिलाते हुए हल्का ठंडा कर लेते हैं। अगर हम यहाँ पे गर्म दूध को फाड़ेंगे तो छेना हमारा टाइट हो जाएगा और रसगुल्ले हमारे अच्छे से नहीं बनेंगे। अगर हम दूध को हल्का ठंडा करके फाड़ेंगे तो छेना हमारा बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और रसगुल्ले हमारे बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे। दूध को हमें इतना ठंडा करना है कि दूध में हम अंगुली डालें तो अंगुली हमारी जले ना। अब यहाँ पे दूध हमारा हल्का ठंडा हो गया है। ये देखिए, दूध में मैं अंगुली डाल रही हूँ तो मेरी अंगुली जल नहीं रही है। ऐसा ही दूध चाहिए हमें फाड़ने के लिए यहाँ पे। अब यहाँ पे दूध को फाड़ने के लिए मैं सफ़ेद विनेगर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप दूध को फाड़ने के लिए नींबू का रस या फिर पनीर मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मेरे पास सफ़ेद विनेगर है तो सफ़ेद विनेगर से ही मैं दूध को फाड़ूंगी। अब कटोरी में 2 चम्मच सफ़ेद विनेगर डाल लेते हैं। अब 2 चम्मच पानी डाल देंगे। अब यहाँ पे दूध को फाड़ने के लिए कलची में थोड़ा दूध लेंगे और उसमें विनेगर डालेंगे और फिर मिक्स करते जाएंगे। फिर थोड़ा दूध लेंगे और फिर विनेगर डालेंगे, फिर इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए, यहाँ पे दूध हमारा फट के तैयार है और हमारा छेना अच्छे से बन गया है। दूध से हल्का ग्रीन पानी निकल आया है। अब हम 2 से 3 मिनट के लिए छेना को हल्का ठंडा होने देते हैं, फिर इसको छान लेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक पतीला लिया है, पतीले के ऊपर छलनी रख दी है। अब छलनी के ऊपर एक कॉटन का पतला कपड़ा रख देंगे और छेने को इसमें छान लेंगे।
यहाँ पर हम छेने को पानी को फेंकेंगे नहीं, हम छेने के पानी को चपाती या पराठे का आटा लगाने में इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप इसको प्लांट्स में भी डाल सकते हो। अब यहाँ पे छेने में नॉर्मल पानी डाल के और छेने को अच्छे से वॉश कर लेते हैं, ताकि छेने के अंदर जो विनेगर का खट्टापन है वो अच्छे से धुल जाए। अब हम कपड़े को उठाकर और अच्छे से प्रेस करते हुए छेने का सारा पानी निकाल देंगे। रसगुल्ले बनाने के लिए छेना हमारा एकदम ड्राई होना चाहिए, छेने में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अगर छेने के अंदर पानी रहेगा तो रसगुल्ले हमारे अच्छे नहीं बनेंगे और रसगुल्ले हमारे ज़्यादा सॉफ्ट और टिक्की जैसे हो जाएंगे। इसीलिए छेने को ड्राई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप इस छेने को आधे से 1 घंटे के लिए रख भी सकते हो, फिर उसके बाद रसगुल्ले बना सकते हो। ये देखिए, छेना को मैंने अच्छे से ड्राई कर लिया है। छेना बनके हमारा तैयार है। अब हम छेने को 5 से 7 मिनट के लिए हथेली पे यहाँ से रगड़ते हुए प्रेस करेंगे। छेने को हम जितना सॉफ्ट करके तैयार करेंगे उतने ही रसगुल्ले हमारे अच्छे बनेंगे। ये देखिए, ऐसे हमें छेने को मलना है। छेना हमारा यहाँ पे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। 5 से 7 मिनट तक हमें छेने को ऐसे ही मलना है। अब यहाँ पर हम छेने के अंदर 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। कॉर्नफ्लोर डालने से छेने में अच्छे से बाइंडिंग आ जाएगी। अब इसको अच्छे से मसल लेते हैं। रसगुल्ले बनाने के लिए छेने का मैंने यहाँ पे परफेक्ट डो बना के तैयार कर लिया है। अब हमें अपनी मनपसंद से जितना बड़ा रसगुल्ला बनाना है उतनी लोई तोड़ के तैयार कर लेते हैं। मैं यहाँ पे इस साइज के रसगुल्ले बनाऊंगी। अब हम डो को हाथ में लेके और दोनों हाथ से प्रेस करते हुए रसगुल्ले बना लेंगे। यहाँ पर रसगुल्ले को हम दोनों हथेली के बीच में रख के और अच्छे से गोल कर लेते हैं। रसगुल्ले के अंदर कोई भी क्रैक्स नहीं है। ये देखिए, इसी प्रकार हमें सभी रसगुल्ले बना के तैयार कर लेना है। यहाँ पे सभी रसगुल्लों को मैंने बना के तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पे रसगुल्ले के लिए चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 कटोरी चीनी ली है। चीनी को डाल देंगे। 4 कटोरी पानी डाल देंगे। रसगुल्ले के लिए चाशनी पतली होती है, इसलिए हम यहाँ पे पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे, क्योंकि हम रसगुल्ले को यहाँ पे चाशनी के अंदर ही पकाएंगे। अब हम चाशनी की ओर चलते हैं। चाशनी यहाँ पर हमारी अच्छे से उबल रही है। एक साथ हम चाशनी के अंदर रसगुल्ले नहीं डालेंगे, एक एक करके हम रसगुल्ले को डालेंगे। अगर हम एक साथ चाशनी के अंदर सारे रसगुल्ले डाल दिए तो चाशनी का टेम्परेचर गिर सकता है और हमारे रसगुल्ले फट सकते हैं, इसलिए हमें एक एक करके रसगुल्ले को डालना है।
यहाँ पर 1 किलो दूध के अंदर 15 से 16 रसगुल्ले बनके तैयार हुए हैं। फुल फ्लेम पे ही हमें रसगुल्ले को पकाना है। रसगुल्ले को पकने में 15 से 20 मिनट लगेंगे। 5 से 6 मिनट तक हम खुले ही रसगुल्ले को पकाएंगे। यहाँ पे 5 से 6 मिनट हो गए हैं और रसगुल्ले हमारे फूलने लग गए हैं। अब हम रसगुल्ले को हल्के हाथ से पलट देंगे। अब हम 4 से 5 मिनट के लिए रसगुल्ले को ढक के पकाएंगे। अब हम ढक्कन को हटा के और रसगुल्ले को चेक कर लेते हैं। ये देखिए रसगुल्ले हमारे कितने अच्छे फूल के तैयार हुए हैं। ये देखिए रसगुल्ला हमारे चाशनी के अंदर अच्छे से डूब रहा है और रसगुल्ले हमारे पक्के तैयार हैं। रसगुल्ले को पकाने में 15 से 16 मिनट लगे हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। अब हम रसगुल्ले को एक बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। थोड़ा ये देखिए बहुत ही रस भरे और स्पॉन्जी रसगुल्ले बनके तैयार हैं। तो यह देखिए फ्रेंड्स, आज की हमारी रसगुल्ले की रेसिपी। आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और आपसे फिर मिलते हैं ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.